बच्चों, नमस्ते। कैसे हो? शायद आप सभी ठीक है है ना? अच्छा बच्चों, पिछले क्लास में हम देखे थे पाठ ये खेल दिवस। इस पाठ में हम खेल के बारे में और खेल के महत्व के बारे में देखे थे, जानकारी प्राप्त कर लिया है ना? हाँ, आज हम देखेंगे पाठ सात, वो पद्य है एक शून्य। शून्य का अर्थ होता है बच्चों क्या है? ज़ीरो। आप सभी को पता है ज़ीरो है ना? इसका महत्व और इसके बारे में शून्य का मतलब क्या होते हैं, इसके बारे में आज हम जानकारी प्राप्त करनी है बच्चों। शून्य, पहले शून्य मतलब ज़ीरो। ज़ीरो का एक आविष्कार किसने किया है? जो आपको पता है, हमारे भारतवर्ष के महान गणितज्ञ आर्यभट्ट ने इस शून्य का आविष्कार किया है। ये शून्य है हमारी भारतीय व्यक्ति का एक ಕೊಡುಗೆ ಯಾನಿ ಯೋಗದಾನ होती है। ಕನ್ನಡ में इसका ಕೊಡುಗೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಮಕ್ಕಳೇ, ಈ ಶೂನ್ಯವನ್ನು ಕಂಡುಹಿಡಿದವರು ನಮ್ಮ ಭಾರತ ಭಾರತೀಯರಾದಂತಹ ಗಣಿತಜ್ಞ, ಪ್ರಸಿದ್ಧ ಗಣಿತಜ್ಞರಾದಂತಹ ಒಬ್ಬ ಮಹಾನ್ ಆರ್ಯಭಟ ಎನ್ನುವ ಒಬ್ಬ ಗಣಿತಜ್ಞ. ಈತನ ಒಂದು ಆವಿಷ್ಕಾರದಿಂದ ನಮಗೆ ಶೂನ್ಯ ಎಂಬ ಅಥವಾ ಸೊನ್ನೆ ಅಥವಾ ಝೀರೋ ಇದರ ಒಂದು ಕೊಡುಗೆಯನ್ನು ನೀಡಲಾಗಿದೆ. ಈ ಇದರ ಹಿಂದೆ ಒಂದು ವಿಶೇಷವಾದಂತಹ ಕಥೆ ಇದೆ. ಏನಂದರೆ, ಎಲ್ಲ ಒಂದು ಗಣಿತದ ಒಂದು ಅಂಕೆ ಸಂಖ್ಯೆಗಳನ್ನು ನಾವು ವಿದೇಶಿಯರಿಂದ ಪಡ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀವಿ. ಆದರೆ ಝೀರೋಗೂ ಒಂದು ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ಇದೆ, ಮಹತ್ವ ಇದೆ ಅನ್ನೋದನ್ನು ಕಂಡುಹಿಡಿದಂಥವರು ನಮ್ಮ ದೇಶರು. ಇದು ತುಂಬ ನಮಗೆ ಏನು ಹೆಮ್ಮೆಯ ವಿಷಯ ಅಲ್ವಾ ಮಕ್ಕಳ? हाँ, शून्य यानी ज़ीरो गणित में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका लेती है। ओके, ज़ीरो को बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। ये ज़ीरो है ना, इसको बहुत महत्वपूर्ण स्थान हमें हमने देते हैं। क्यों? शून्य यानी ज़ीरो ये है ना, किसी अंक यानी नंबर के पहले आया जा, जाता है तो उसका मूल्य यानी वैल्यू कम होता है। अगर हमने एक अंक के पहले, एक अंक के पहले मतलब ये ज़ीरो एक है ना, ये दस है, इसके पहले हम देते तो इसको एक होता है, है ना। ये ज़ीरो हमने इस अंक के पहले दिया तो उसका अंक का महत्व यानी उसका वैल्यू क्या होता है, कम होता है ना। और बाद में देते तो उसको ज़ीरो के बाद जो हमने एक के बाद ज़ीरो ये दस होता है, एक के बाद दो ज़ीरो देता तो वो क्या होता है, सौ होते हैं। और एक के बाद तीन ज़ीरो लगाया जाने से क्या होता है, इसका वैल्यू बढ़ जाता है। ये क्या होता है, हज़ार। जैसे हमारे वैल्यू भी किसके साथ हम रहते हैं, किसके साथ हम ज़्यादा होती है, उसके समय लेते हैं, उसका वैल्यू भी हम ज़्यादा होता रहता है। अगर इसका मोल बढ़ जाता है, अगर दो अंक के बीच में आया तो दो अंक के बीच में मतलब यहाँ पे ज़ीरो है और ये है, एक है और ज़ीरो होते हैं। इसका मतलब दो अंक के मिडल में यानी बीच में होता तो उस अंक का मोल भी ज़्यादा होता रहता है है ना? हाँ अगर हमारे जीवन में भी बच्चों ऐसे ही किसी के साथ हम रहते हैं और किसी के साथ हम ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं, उसका मौल्य भी ज़्यादा होता है है ना बच्चों? ನಾವು ಯಾರ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಜಾಸ್ತಿ ಸಮಯವನ್ನು ಹೇಗೆ ಕಳಿತೇವೆ, ಎಲ್ಲಿ ಕಳಿತೇವೆ, ನಮ್ಮ ಮೌಲ್ಯ ಹೇಗಿದೆ ಅನ್ನೋದ್ರ ಮೇಲೆ ನಮ್ಮ ಜೀವನದ ಒಂದು ಮೌಲ್ಯ ಅಥವಾ ಆದರ್ಶಗಳು, ತತ್ವಗಳು ಅಂತ ನಾವೇನು ಹೇಳ್ತೀವಿ ಅವುಗಳು ಡಿಪೆಂಡ್ ಆಗ್ತವೆ. ಅವುಗಳ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ಜೀವನವನ್ನು ರೂಪಿಸಿಕೊಳ್ಳೋ ಒಂದು ವಿಧಾನವನ್ನು ನಾವು ಕಲಿಬೋದು. ಯಾವುದೇ ವ್ಯಕ್ತಿಯನ್ನು ಛೋಟಾನ ಸಮಜಾನ ಹೈ, ಯಾರನ್ನು ಚಿಕ್ಕವರು ಅಂತ ಅನ್ಕೋಬಾರ್ದು. और अगर दो अंक के बीच में होता तो उसका क्या होता है, ज़्यादा होता है उसका मौल्य। और किसी को छोटा न समझना है, किसी काम में न आने वाले न समझना है। और सब अंक को अपनी अपनी मौल्य होते हैं, सभी अंक को अपनी अपनी मौल्य होता है। और ज़ीरो को भी क्या होता है, अपनी स्थानमान यानी वैल्यू होती है। जैसे सब व्यक्ति को भी अपने अपनी वैल्यू होता है, अपनी किसी व्यक्ति को हमने छोटा ना समझाना है। और इस पद्य में शून्य या शून्य यानी ज़ीरो का महत्व हम देखेंगे बच्चों। शून्य यानी ज़ीरो के नाम से हमारे दिमाग में आता है। ज़ीरो शून्य मतलब हमारे जीवन में हमारे दिमाग में क्या आता है, दिमाग मतलब हमारी मस्तिष्क, मस्तिष्क मतलब हमारे हाँ, में हमारे के पहले हमको क्या आता है, ज़ीरो, ज़ीरो का एक ज़ीरो जैसा नंबर है ना, इसका एक रूपरेश हमारे सामने आता है। और कुछ नहीं लेकिन वही शून्य गणित में अगर किसी अंक के बाद लग जाता है तो उस अंक का महत्व बढ़ जाता है। मैंने पहले आपको बताया, पहले आया तो क्या होता है, बाद में आया तो क्या होता है, का अंक का महत्व बढ़ जाता है। शून्य न समझो, किसी को कुछ नहीं है उसके पास, हाँ? ज़ीरो से हीरो बनना है ना बच्चों। ज़ीरो से हीरो बनना मतलब क्या है, ज़ीरो से हम हमारे पास कुछ भी नहीं है लेकिन हम किसी के साथ रहने तो उसका महत्व हमें पा जाता है और हीरो भी हम बन सकते हैं, है ना बच्चों। हाँ, और जितने शून्य जुड़ते हैं जुड़ते जाए और संख्या उनकी बढ़ बड़ी होती जाती है। आइए।
आइए शून्य की शक्ति को जाने। हाँ बच्चों, जिसके जितने शून्य जुड़ते जाते हैं, मैंने पहले बताया आपको, एक, एक अंक एक के साथ एक ज़ीरो आता तो उसको क्या होता है दस, एक के साथ दो होता तो हंड्रेड, है ना। सो और एक के साथ तीन होते तो ऐसे हमने शतक हज़ार, ऐसे हमारे नंबर बढ़ती जाती है और हमारी वैल्यू भी ऐसे ही किस किस तरह के लोगों से हम मिलते हैं। और गणित में ये ज़ीरो क्या महत्वपूर्ण स्थान ले लिया है। आपको आपके गणित की टीचर यानी मैथ्स मैम आपको बताती है क्या ये ज़ीरो लगाए जाने से क्या वैल्यू होती है। हाँ, प्लेस ऑफ वैल्यू, हाँ प्लेस ऑफ वैल्यू में आपने देखते हैं ज़ीरो का क्या होता है और किसी नंबर का क्या होते हैं, है ना। ऐसे हमारे जीवन में भी हमने क्या होते हैं शून्य यानी ज़ीरो से हीरो बनना ये तो ज़रूरी है। ठीक है बच्चों, यहाँ पे शून्य बता बताते हैं। पहले मैं सोचा करता था नहीं शून्य का कुछ भी मतलब, लेकिन इनमें कितनी ताकत, इनको जाना जान गया हूँ मैं अब। पहले मैं सोचा करता था, मैंने पहले सोचता है, यहाँ पे कवि ने को बताता है क्या है, हाँ क्या शून्य का हमारा आर्यभट्ट जी ने शून्य का क्या है आविष्कार नहीं करता तो क्या होता था। नहीं शून्य का कुछ भी मतलब, लेकिन इनमें कितनी ताकत, उनको जान गया हूँ मैं अब। कवि ने शून्य नहीं होता तो क्या होता है, शून्य ಇಲ್ಲ, ಝೀರೋ ಇಲ್ಲ, अगर नो ज़ीरो, व्हाट हैपनिंग, हाँ अगर नहीं होता तो उसका अर्थ भी नहीं है कुछ नंबर का क्या है, कुछ उसका बढ़ने का और आगे बढ़ने का और उस नंबर का वैल्यू भी कम होता था। लेकिन इसमें कितनी ताकत है, मैंने पहले बताया आपको, इसमें आगे आने से, बाद में आने से और पहले हाँ, मिडल में आने से क्या क्या उसका वैल्यू बढ़ता जाता है। ऐसे ताकत बहुत है उसका, मैं उसका जान गया, मुझे उसका पता चला। अगर एक के साथ शून्य तो हो तो पूरे दस बन जाएंगे। मैंने पहले बताया आपको क्या है, एक के साथ शून्य आया तो दस, उसका मूल्य क्या होता है, दस बनता है। दस के साथ लगाओगे यदि तो पूरे सौ कहलाएंगे।
यहाँ पे दस के साथ, ये दस के साथ और एक जुड़ जाते तो ज़ीरो और शून्य क्या होता है, उसका क्या अंक का मौल्य बढ़ जाता है। तो बनता है क्या है, पूरे दस के साथ आए तो उसे हमने सौ कहलाते हैं। सौ मतलब हंड्रेड। अभी आपने क्या है, आपकी गिनती लिख रहे पढ़ रहे हैं ना बच्चों, आपने डेली क्या करना है, गिनती को पढ़ाई करना है, बाय करना है। और यदि यहाँ में, यहाँ पे उसको दस के बाद में लगाया जाते तो और एक शून्य ये बनता है सौ। सौ के संग भी एक शून्य हो तो हजार ये बन जाते हैं। एक शून्य यदि और यहाँ तो दस हजार फिर कहलाते हैं। अच्छा बच्चों, यहाँ पे सौ के संग, ये सौ के संग ये सौ बनते हैं, उसके बाद में और एक शून्य हम लगाए जाने से उसका क्या होता है मौल हजार। हजार मतलब का एक थाउजेंड बनता है, है ना बच्चों। हाँ, ये बन जाते एक शून्य यदि और यहाँ तो और एक दिया तो दस हजार फिर कहलाते हैं, और एक दिया तो उसको क्या होता है, दस हजार, टेन थाउजेंड बन जाता है। ऐसे हमने क्या करना है, शून्य के साथ साथ और भी नंबर यानी से शून्य मतलब ज़ीरो शून्य, अंक मतलब नंबर, ಅಂಕೆಗಳು ಸಂಖ್ಯೆ ಸಂಖ್ಯೆಗಳು, गणित यानी मैथ्स गणित, मतलब यानी अर्थ मीनिंग, निश्चय यानी ज़रूरी मतलब क्या होता है रेसोल्यूशन यानी एंड दस एक दहाई टेन यानी सौ सौ यानी ಶತಕ್ ನೂರು ಹಂಡ್ರೆಡ್ ಅಂತ ಏನು ಹೇಳ್ತೀವಿ ನಾವು. हज़ार दस बार मतलब यहाँ पे थाउजेंड और दस हज़ार मतलब टेन थाउजेंड। ऐसे ही उसका मूल्य क्या होता है बच्चा, बढ़ता ही जाता है। और कुछ भी नहीं समझते जिनको साथ बेटा उनको देखोगे देखोगे तो दस गुनी शक्ति अपनी में निश्चय बड़ी हुई पाओगे। कुछ भी नहीं समझाते जिनको, वही उसका नंबर को क्या है, कुछ भी नहीं समझाते जिनको साथ बिठा उनको देखोगे। ज़ीरो का मूल्य किसी नंबर के साथ में आया तो तभी हमें पता चलता है क्या है उसका वैल्यू क्या होती है। तो दस गुनी शक्ति अपने में निश्चय बड़ी हुई पाओगे। हमारे अंदर भी दस गुनी शक्ति है, हमारे अंदर भी शक्ति है यहाँ पे, और हमने उसको जानकारी प्राप्त करनी है। हाँ, ज़ीरो से क्या बनना, हीरो बनना, वो सभी की अंतर शक्ति होती है, इन वैल्यू होती है सभी को, उसको हमने क्या करनी है, उसको पाने के लिए, उसका आविष्कार करने के लिए सबका मन करना है।
यहाँ पे कवि रमेश कौशिक ने ये हमारे लिए दिया गया है ज़ीरो का मौल्य। बच्चों, ज़ीरो से हीरो बनना है और ज़ीरो से हाँ किसी को छोटा नहीं समझना है, किसी को हमने छोटा नहीं कहलाना है और किसी को छोटा कहलाते तो उसका वैल्यू क्या होता है, कम होता है, हमारी वैल्यू कम होती है, उसका बढ़ जाता है। लेकिन हमने ऐसा नहीं करना है बच्चों, सभी को अपनी अपनी वैल्यू होती है ना, उसका क्या रिस्पेक्ट देना है, ठीक है बच्चों। और नेक्स्ट क्लास में मैं आपको इसका लयबद्ध गाना सुनाती हूँ। तब तक आपने ये गाना क्या करना है, पढ़ाई करना है और गिनती को बायहार्ट करना है और लिखना है एक से बीस तक आज, ठीक है। धन्यवाद।